नमस्कार, कैसे हैं आप सभी। आज आप क्या बना रहे हो? आज मैं बना रही हूँ Navratri special मालपुए, और वो भी पानी फल के। आपने तो कई बार खाए होंगे पानी फल के हलवे, बट कभी आपने खाया है मालपुए पानी फल के? अगर खाए हैं तो हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताइए। और वैसे भी नवरात्र व्रत में हमें अनाज खाना नहीं होता, तो ये पानी फल जो कि एक फ्रूट है, आप इसके मालपुए बनाकर भी आप माता रानी को भोग लगा सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं आज की नई और जायकेदार रेसिपी। I am sure आपको ये बहुत अच्छी लगेगी। बट उससे पहले मैं खुशबू कनौजिया और मैं अपने चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में आपका स्वागत करती हूँ। और आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे एक लाइक, और आप फर्स्ट बार मेरे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि सब्सक्राइब करने पे पैसा नहीं लगता। और मैं इसी तरह की कम बजट में नई नई रेसिपी आप लोगों के लिए हमेशा लाती रहती हूँ अपने इसी चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में। तो चलिए बनाते हैं Navratri special मालपुए। आपने सूखे हुए पानी फल के बहुत सारे डिशेस बनाई होंगी, बट मैं यहाँ पर आपको कच्चे पानी फल के डिशेस और मालपुए बताना बनाना बता रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने 250 ग्राम पानी फल लिया है और इसे मैंने एक धूप दिखा दिया है। और फिर मैं इसे इसका छिलका उतारूंगी और उतारने के बाद मैं इसका एक पेस्ट तैयार कर लूँगी। तो चलिए मैं इसका छिलका उतार लेते हैं और इसे एक नाइफ़ की हेल्प से हम इसके छिलके को उतार लेंगे। तो लीजिए, मैंने एक का छिलका उतार दिया है। इसी तरह से हम बाकी के भी छिलके को उतार लेंगे। अब मैं इसे अच्छी तरह से वॉश कर लूँगी और फिर मैं इसका एक फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे, क्योंकि ये कच्चे पानी फल है तो इसका पेस्ट तो बन ही जाएगा। और फिर मैं एक पैन लूँगी और बर्तन में ऐड करेंगे हम पिसा हुआ पानी फल। मैंने यहाँ पर एक कप पानी फल यूज़ किया है, तो उसी के क्वांटिटी के हिसाब से मैं यहाँ पर एक कप खोआ भी यूज़ करूँगी।
और दोनों की क्वांटिटी बराबर होगी। अगर आप माता रानी को भोग लगा रहे हैं तो आप मैदे का यूज मत करिएगा, बट मैं यहाँ पर ये ऐसा ही खाने के लिए बना रही हूँ तो मैं यहाँ पर मैदा का यूज कर रही हूँ और मैदा भी उसी के हिसाब से बराबर क्वांटिटी में है। फिर हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर कर इसे पहले मिला लेंगे, क्योंकि भोग में हमें अनाज का यूज नहीं किया जाता तो आप भोग में अनाज का यूज मत करिएगा। फिर हम यहाँ पर एक गिलास दूध लेंगे और इसे थोड़ा-थोड़ा कर कर मिक्स करेंगे। फिर हम इसमें खुशबू लाने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे सौंफ और इलायची पाउडर। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे ड्राई फ्रूट। इसका हम एक थिक पेस्ट तैयार कर लेंगे और इसे 15 मिनट का रेस्ट देंगे। तो चलिए इसे कवर कर कर हम 15 मिनट का रेस्ट देते हैं और आगे का प्रोसेस करते हैं। तो हम यहाँ पर एक चाशनी तैयार करेंगे। तो चाशनी तैयार करने के लिए हम एक पैन लेंगे और इसमें ऐड करेंगे हम एक कप शुगर और इसे मेल्ट होने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे चौथाई कप पानी और इसे हम कुक करेंगे जब तक ये मेल्ट होता है तब तक। देखिए ये अच्छी तरह से मेल्ट हो गया है और इसमें उबाल भी आ गया है। और ये चाशनी हम एक तार की चाशनी बनाएंगे या फिर मैंने इसकी वीडियो अपने चैनल पर अपलोड की हुई हूँ, आप अगर चाहते हो उसे देखना तो आप उसे देख सकते हैं। अब हम एक पैन लेंगे और पैन को गर्म करेंगे।
अब पंद्रह मिनट के बाद हम अपने बैटर को भी देख लेते हैं और अब हम इसमें ऐड करेंगे कद्दूकस किया हुआ नारियल। और इधर पैन भी गर्म हो गया है। अब हम इसमें एक चम्मच घी ऐड करेंगे और उसे गर्म होने देंगे और फिर हम इसमें बैटर ऐड करेंगे। वाह, दिस इज परफेक्ट है। और इसे एक साइड कुक करेंगे। जब ये साइड्स छोड़ने लगे तब हम इसे पलट देंगे और इसे दूसरी साइड भी कुक करेंगे। जब तक ये कुक होता है तब तक हम एक दूसरा भी इसमें बैटर ऐड कर देते हैं। तो इसे साइड कर देते हैं और इसमें बचे हुए जगह पर एक बैटर और ऐड कर देते हैं। तो एक तैयार हो गया है। अब हम इसे निकाल कर देखिए कितना अच्छा से तैयार है और हम इसे चाशनी में डिप कर देंगे और इसे कुछ देर के लिए चाशनी में ही रहने देंगे ताकि ये चीनी अंदर तक एब्जॉर्ब हो जाए।
दूसरा भी तैयार है और इसे भी हम चाशनी में डिप कर लेंगे।
ले लेके छोड़ा। तो बोलबो बाद में ना। तो चलो देंगे। हाँ।
इसी तरह से हम बाकी को भी बना लेते हैं।
पटिया में रंगवे नहीं आ रहा है। वहाँ को कहते रही अरे अच्छा हो रहा है तो अच्छा हको ना।
लीजिए तैयार है गर्मा गर्म पानीफल मालपुए। अब हम इसे गार्निशिंग करेंगे, तो इसे गार्निशिंग हम ड्राई फ्रूट के साथ करेंगे। लग रहा ना देखने में बहुत ही खूबसूरत, क्योंकि GharKaZaikaWithKhushbu में जो दिखता है वही पकता है। तो आप इसे एक बार अपने घर पर ज़रूर ट्राई करिएगा। तो ट्राई करने के लिए आपको इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत होगी और इंग्रेडिएंट्स सारे ये हैं जिसे आप नोट कर लीजिए। तो अब मुझसे तो रहा ही नहीं जा रहा, तो मैं इसे एक टेस्ट करके बताती हूँ कि कैसा बना है। सच में ये जितना देखने में अच्छा लग रहा है ना, खाने में उतना ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है। यकीन नहीं होता तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, ये मुझे बहुत पसंद आ रहा है। इसे कहते हैं देर आए बट दुरुस्त आए। प्लीज़, बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, तो प्लीज़ आप इसे एक लाइक ज़रूर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिए, क्योंकि सब्सक्राइब करने पे पैसा नहीं लगता।
और अगर आपको अच्छी नहीं लगे तो आप इसे डिसलाइक भी कर सकते हैं, बट हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा कि आपने इसे डिसलाइक क्यों किया। तो फिर मिलते हैं इसी तरह की कम बजट में बनने वाली नई रेसिपी के साथ इसी चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में। जब तक जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए। Thank you, thank you for watching, take care and नमस्कार।